तो हम लोग ने अभी इसके पिछले वाले वीडियो में दो कोस्टन किये थे जो की आई हुए है और फर्दर हम लोग कुस कोस्टन और पिक करेंगे जो 2012 आई तो इस सवाल को कैसे अटेंड करते हैं हो सके तो पहले आप खुद अटेंड कर लो उसके बाद वीडियो को आगे अगर हम लोग बात करें स्टार्ट पॉइंट क्या है इसका इसको स्टार्ट कैसे किया जाए तो तुरह इसका प्लान देखते है इसमें जो रूट लगा हुआ है वह इंफाइनाइट तर्म्स तक जा रहा है ठीक है अब इसमें प्रॉब्लम यह है इस वाले पार्ट को जितना इसमें हमने सर्कल पॉर्मेट में क्रेट किया है अगर हम उसको कुछ लेट कर ले सपोस्ट एट एक्स माल लेते हैं तो फोर माइनस वन बाई थी रूट टू पॉर माइनस वन बाई थी रूट टू यह जो फर्स्ट रूट है पूरे कंप्लीट इंसाइट नंबर के है और सेकेंड भी कंप्लीट है और थर्ड भी कंप्लीट है तो इस तरह से करते करते हैं सारे रूट कितनी बाराने आपके इंफाने टूम्स तक जाने हैं ठीक है कई जगह यहां पर टर्म भी लिखा जा सकता है बटेगा टील इंफानेट से अंदर शूट है अब बताऊ यह जो रूट है कितनी बार आ है तो लॉजिक से बात है कितनी बार यहां पर जाना आपको इंफाने इंफाने टॉम में एक पैटन चल ला है यह जो पार्ट है अगर एक रूट को छुपा लिया जाए अगर एक छुपार भी लिया जाए तब इसका मतलब है कि 4-1 by 3 root 2 इसको छुपाने बाद यह total infinite root है इसको अटाने बाद यह पूरा ओके लाइड इस और इतना जो बचता है यह सिर्फ इतना तो after removing भी यह कितने terms होंगे infinite terms होंगे और आप बताओ जब infinite terms तक है तो उसको हमने start card में क्या use किया है x okay x की तरह use किया है इसका मतलब है कि यह जो part है यह भी infinite terms है तो इस पूरे वाले place की जगह पे हम लोग अपने तरह से क्या ले सकते है x अब यहां पे कुछ student को दो सब्सक्राइब की problems होते हैं कुछ student ऐसा लिखते हैं कुछ student ऐसा लिखते है तो अगर मैं discussion की सब्सक्राइब कर testify कर करूँ यहां वाला साहिए कि यह वाला तो मेरा कहना है कि सई यह वाला है कि गल्लत कि वाला अब बात करते हैं इसक क्यूं हुआ यह सई है और यह गलत है वाल यह यह जो रूट लगए न ये complete number के बाद रूट नहीं लगा है ये वाला चीज तब सही होता जब question इस तरह के होते है something ये तब सही होता जब question में या brackets लगे होते है ये bracket नहीं लगा है इसलिए question को अच्छा माना जा रहा है तो I think clear हुआ आओगा कि इन दोनों में से कौन सही है ये सही तब होता जब यहां पर bracket यहां bracket and bracket हमें इसको remove पर देता हूँ ये वाले बात लोगों से कावी सारे mistakes होते है इसलिए मैंने दोनों point ले लिया था ठीक है अब यहां solve करते है अब जो भी process होगा सिर्फ calculation के लिए होगा both side whole square okay so left side is x square and cross multiply इस पाट को factor करते हैं तो आइटिंग फैक्टा सबको आता होगा फिलावाद इस पाट को फैक्टर करते हैं दालता हो ओके तो मैं यहां से कर लेता हूं जो फैक्टर नहीं कर पाते हूं वह सिजाचार फार्मले से भी लगा तो यहां से थ्री एक्स माइनस फॉर रूट्टू कामा ना जाएगा अलाई कामा रूट्टू एक्स प्लस थ्री है आप्टर टेक कामान यह वालव टाप बचेगा ओके ठीक हैं अब यहां सब देख सकते हो अश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्य प्रिकुलर पैटर्न से कैसे डिसाइड करें कि पहला सही कि दुसरा सही है उसके लिए हम लोग को find वाले पर वापस आते हैं फिर decision ले लेंगे हम लोग कि पहला सही कि दुसरा तो हम लोग यही चीज़ find कर रहे थे according to question 6 plus log 3 by 2 1 by 3 root 2 और या तो question में इसी वाले part को हमने क्या नाम दिया था x अब यहां से कितने x आये हमारे दो आये तो बारे बारे से एके करके चेक करते हैं के इस फास्ट इफ अगर x की वाईलू फश्ट वाला लिया जाए तो आएगा आप 4 root 2 by 3 इस x को find वाले में पूट कर दो एक्स की वाईलू है 4 root 2 by 3 root 2 से root 2 खता हूँ यहां पर 4 और यहां पर 3 into 3 हो जाएगा आपका 4 by 3 की स्क्वार आई थिंग ठीक है ओके यहां पर आपका बसता है 6 plus लॉग स्वरी यहां पर यार टूबी स्क्वार होगा यहां पर हो सकता है 2 by 3 पावर मानस टू अगर इसको इंटर चेंज करें तो पावर मानस वान आ जाता है इतना बेसिक में अधा को आता होगा लॉग स्वरी यहां पर फिर 3 by 2 बन जाएगा तो मानस टू लॉग और आप देख सकते हो यह एक फार्मॉला होता है सबको पता है अलोड़ेडि लॉग एबसे जब दोनों टम सेम सेम होते हैं तो उसकी वह लूट होता है इसका लेक्चर काफे अच्छे समय ने किलियर किया है जागे देख सकते हो यहां से एक अंसर फोर आया लेकिन बात यह आती है कि क्या यही अंसर हमारा फाइनल है क्या दुसरे वाले अंसर से अंसर आएगा कि नहीं आएगा उसका डिसीजन लेने के लिए हम लोग वाद पास चेक करते हैं तो आप इतना नोट कर लो ताकि इस सेकेंड केस्ट भी देखा जाए के से स्टार करें के से के सेकेंड मानस थ्री बाई रूट टू चलो यहां पर रख करते हैं कि यह मैं कुछ ज्यादे ही सौल करना हूं प्ला बट यह अंडर्स्टूड है कि यह वाला जो पार्ट है कि यह अन्डिफाइन है अब यह अन्डिफाइन क्यों है कि याद करो लॉग एक्स बेसे लॉग एट थम का पहला लेक्चर प्लीज जा कि आप देखो सही रहेगा मैंने बताया था कि लॉग एट बेस भी कब डिफाइन होता है यह मैं थोड़ा से रिकवर करा रहा हूं लॉग एट थम के फर्स्ट लेक्चर का यह दिफाइन ताब होता है जब यह वाली बात और यह वाला प्लेंज दो है वो पॉस्टिव हो सेकेंड पॉइंट बी भी पॉस्टिव होना चाहिए और इसकी वालू सीर्फ और से वन नहीं होना चाहिए और यह दोनों इसलिए बेस वाला बेस से देख रहे हैं और एक प्लेस पर लिखा है मायना साथ लेकिन एकॉर्डिंट टू थिवरी एक वलू कैसा होता है हमेशा एकॉर्डिंट टू लॉग प्रॉपर्टी यह ग्रेडर दन जीरो लेकिन यह है निगेटिव इसलिए इस केस का क्या आएगा इसलिए फाइनल अंसर क्या आएगा वो हो जाएगा फोर यानि कि आपसन के साथ से अगर बात करें तो वो है आपसन नमबर फोर आई थिंग डियापसन ओके तो इस तरह सम लोगों ने कॉश्चन देखा अब कॉश्चन है दो वेलु अफ लॉग नाइन बेस टू का होली स्क्वार वन अपाउन लॉग तो लॉग नाइन बेस टू इंटो रूट सेवन वन बाइन लॉग शेवन बेस पोड़ एक लिए जो पॉसन आया था तो यह इंटीजर्स में था इंटीजर्स का मतलब होता है जीरो से लेके नाइन की बीच में कोई भी डिजिट से हो सकता है तो इसलिए में इसका कोई आपसन नहीं दे रहा हूं ठीके यह जो भी अंसर आ इसमें एक प्लान अगर सोचा जाए तो मेरे साब से इसको जल्दी लगाने कुछ तरीका बन सकता है प्लान इसमें यह आप पहले हो सब्सक्राइब कर लो तो ज्यादा बेटर होगा अगर आप देखो अधियान से तो यह वाला जो पार्ट है इसलिए मैं इस टर्म्स को कुछ अपने तरफ से कुछ एक्स्ट्रा चीज माल लेता हूं क्योंकि इतनी बड़े-बड़े टर्म्स लिखेंगे तो हमें लास होगा बहुत साथ चीज़ प्रॉब्लम आएंगी तो मैं लेट कर लेता हूं इसको लेमडा माल लेता हूं ठीक है लेमडा एकॉल टो लॉग नाइन बेस टो बात में अवसकता अनुछारम लोग यहां पर यूज कर देंगे ठीक है तो बताव सेम कोशन क्या करेट हो गया लेमडा स्क्वार क्योंकि इसके प्लेस में लेमडा माना है इसक्वार अपनी जगा पर है वन अपन लॉग तो बेस प्रवेस से ठीक है अब बताओ एक पाउर एम के पाउर आपने प्रॉपर्टी पड़ा होगा कि पावर का पावर में मल्टीप्लाइब रहता है ति यह जाता है कि लेमडा बैट तू एक काम कर लेते हैं कि इसक्वार लेते वन अपन इसको अधिक रूपन आएगा जैसे इ एंटर चेंज हो जाता है क्या होगा इंटर चेंज होके लेमडा यहाँ आएगा ट्व यहां पर जाएगा रूट सेल्पल्षक्टे है 7 की पावर वन बाई टू लोग तो और को लेक्स सकते हैं टूगा स्कॉर एक और को लेक्स लेमडा इंटू यह जाएगा हाव तू सामने आ जाएगा थीग गईज यह ब्रेकेड में लगा सकते हो और चाहों तो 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 के इस टू को आप इस वाले दो के पाउर में दे दो क्योंकि लॉग यहां से लिख सकते हैं हम लोग लेक्मडा पावर कि तो कई स्क्वार इंटू कि सेवें लॉग तो बेसे में अब मैं आपको एक फॉर्मलिया दिलाता हूं जो कि यह पढ़ा दिया गया है बड़ फिर भी एक बार रिवाइद करना जुरूरी भी है एक पावर लॉग भी बेसे इसमें कॉनसेफ्ट था कि कोई नंबर है किसी वड़ाइब का उसका पावर जो है लॉग से यह दोनों का सेम होते हैं पता था कि यह चांद को सेबी होना वह भी होना तो यह ओना । लगना और यहां पर किया ईसका पाउर लॉप का उसे का पाउर का पाउर है कि आइमीन बेस और लॉक का बेस सेम तो है लेकिन बारबा कह रहे हैं कि लॉक का को ब्रब्सेट वन होना चाहिए लेकिन यहां पर क्या है इसलिए हमने टू को पावर्म दिया ताकि वहां पर बन सके अब हम फॉर्मला यह यूज कर सकते क्या इतना पार्ट से में बेस और तो यहां से हमारे पास जो फाइनल अंसर है वह एट आता है एक बार आप देख लो फाइनल अंसर है तो यह जैडवान 2018 में आया था ओके को सनो रहे है जैडवान 2013 वे इसी जब इसी प्लेश से पहले इसी साल से 2013 से स्टार्ट हुआ था जैए मेंस एंड जैडवान्स दूसी समय का इस नहीं मैंने जैडवान्स लिखा एक है को सब्सक्राइड थिरिक पावर एक्स पोड़ पावर एक्स माइनस वन देन एक्स इस ओब्लिक मेर का मतलब है कि इस कोशन में एक्स के वैलो चार आप्सन के कॉर्डिंग एक से ज़्यादा भी सही हो सकते हैं अब वो कौन-कौन से आप्सन्स हैं वो भी दिख लेते हैं और विए फॉर आप्सन्स अब जखते हैं सवाल को कैसे स्टार्ट किया जाए अग्यों सब्सक्राइब तो पहले सब्सक्राइब करते हैं इसको एसको रहने दो क्यूंकि आप्सन के कोडिंग भी मुझे वर्क ना वे सवाल में तो देख सकतो चार आपसMr. अब ये डॉट नहीं होगा कि एक आपसन्स सही है कि दो कि तीन यह चार क्योंकि मेंने इस भी लिखाए और मतलब एक भी सही हो सकता एक से ज्यादा भी सही हो सकता प्ले क्यूंकि टूल स्टार करते हैं सल्यूस OS 3 पावर X 4 पावर X माइनस 1 पूरी mathematical tools में सिर्फ और सिर्फ एक ही ऐसा function होता है जिसकी वज़े से कोई भी power सामने आ जाता है सिर्फ एक ऐसा function है पूरे maths के department में सिर्फ एक ओके चलो वो बात भी करेंगे कुछ मिनट के बार तो आप बेसिक बात यूज करते हैं कि क्या कारण है कि एडवांस में पूछा गया है आपको लग रहा होगा कि यह सवाल देया क्लास 8 में भी किया जाता है ठीक है तो 8 में किस तरह के सवाल करते हैं सब्सक्राव भी देखना जुरूरी है यहां पर नाइन लिखा होता है या थ्री लिखा होता है पाइचांस तो यह तो बेसिक फार्मला या सबको पता है कि सिक्षाइलि बेस अ कि बानसे कुछ पर अजू कि फिर सीन हो गया तो थो यह पर फारेक्षाइल मिलकुलन सकते हैं देक फिर से यह संब REYघेखना हो गया तो पावद परमकल कर सकते इस तो अधिम नोडिल लेकिन जो में शवाल है उसमें क्या इसे यहां पर लिखा है एक यहां पर लिखा है फोर क्या फोर को तिरी के पाउर में कुछ लिख सकते हो गया बिल्कुल नहीं सकते हैं कि वह सवाल नहीं कि यह वह सवाल पूछने वाला जो वेरियेबल है पूछने वाला जो वेरियेबल आने एक से वह किसी भी नमबर के अगर पावर में लिखा हो तो हमेशा इस तरह के सिच्वेशन में बोद साइड लॉग लेते हैं कई स्टुटेंट क्या होते हैं वो कन्फ्यूज होते हैं बोद साइड लॉग तो लिख लेते हैं फिर सोचते हैं कि आप इस बेस का डिसेजन अभी मतलो अभी सिर्फ यह बोलो बोद साइड लॉग जैसे ही आप एक्स निकालोगे आप संस को देखकर डिसाइड कर लोगे कि यहां पर कहुं सा बेस लेना सही होगा तू बेस सही एक थिरी की पॉर की फाइव यह सीख यह सेवन जो भी है इसलिए मैं सिर्फ यहां पर लॉग लिखा हूं तो चलो इस्टा करते हैं तो बोद साइड लॉग लिया है मैंने बे इस नहीं लिखा है ओके बाद में लिख लेंगे आप संको देखका अब चलो इस टार करते हैं लॉग एम की पार एंड क्या होता है यह होता है यह हो जाएगा आपका एक्स माइनस वन लॉग फोर अपने को कॉर्शन में क्या निगालना है सिर्फ और सिपक्स निगालना है कि यहां से गर एक्स को कलेक्ट किया जाए लॉग फोर को एक साथ मल्टिप्लाइगा लो तो तो यहां से आए थिंग आपका जो एक्स आएगा वह आजाएगा लॉग फोर डिवाइड बाई लॉग 4 मानस लॉग 3 दियान रहे है किसी भी जगह पे बेस नहीं लिखा गया है एक्स की वेलू आ भी चुका है किसी भी जगह बेस नहीं लिखा गया है तो हमारे हिसाब से अगर पेपर सब्जेक्टिव होता यह भी अंसर हमारे सही होते हैं बट हमें क्यूंकि आपसन को देख का अंसर को टी करना होता है इसलिए मुझे आपसन के हेल्ब से ही इसके अंसर तक पहुचना है तो कैसे हैं देखो पहली बात कि यह देख सकत हो यह दोनों सेम से मुझे नजर आ रहे हैं काम कर लेते हैं लौक 4 से डिवाइड कर देते हैं लौक 4 से डिवाइड तो यह ओ शेर तो यह बचलेगा लौक 3 डिवाइड बाई लॉग 4 अब आपको यह प्रॉपर्टी याद होगा मैं याद दिलाता हूं कि लॉग A अपन जो लॉग B लिखा होता है इसको हम लिख सकते हैं लॉग A बेस भी लॉग A पे भी कोई बेस नहीं है लॉग B में भी कोई बेस नहीं है लेकिन अगर इन दोनों क यहां एकठा किया जाए तो एन निमेरेटर वाला नमबर हो जाता है और डिनमेरेटर वाला नमबर उसका बेस बन जाता है यह भी हम लोग फार्मॉला इस्टाडी कर चुके हैं तो मैंने बस याद दिला है ताक यहां पर वरकाउट कर जाए रहें ठीक है तो यहां पर यह डिवाइड बाइड लौ फो गैब तो यह भी सही है यह बद क्या इस प्लेस पे आप सम्धनाझ एक आप देर सकते हूं भी व्लाप मिलना है श्रुप बीवल अपार्ड यहां पर मिलना इस्टार्ट हो चुका है अब क्यूंकि इज और लिखा है तो मुझे यह भी ज़र्च करना जरूरी है कि कहीं एक से ज़्यादे आपसे तो नहीं सही है साइड ऐसा हो भी सकता है तो देखते हैं कौन-कौन से आप सनौवड भी सही पॉस्वल है यहां पर सो ना इस्टार्ट तो यह भी एक अंसर है ठीक है अब इस प्लेश से अब एक प्रॉपर्टी और लगाते हैं प्रॉपर्टी था कि किसी भी लॉग में अगर बेस के पावर होता है तो सामने वो भी आता है बट वह रेसी प्रॉकल में पावर आता है तो यहां पर टू लिखा है तो सामने आएगा वन अपाउन टू एगा तो यहां सो जाएगा टू अपाउन LCM उनसे हम लेकि solve करोगे तो यह आजाएगा तो क्या same बात को हमने एक अलग फॉर्बेट लिखा थे यह भी एक अंसर हो गया तो क्या यह अंसर सही है चेका लेते हैं तो अब देख सकते हो यह मिल ला है अब बचे इसको कैसे हम लोग manipulate करके create करें तो I think यह हो गया तो दो आप्शन अब तक सही हो चुके यहाँ पे अब मैं इस से चल ला हूँ तो अपाउन टू लॉक थ्री बेस टू को में डी सकते हैं लॉक टू बेस थ्री इस तरह से इंटर्चेंज वाला formula पड़े होंगे अब लोग A बेस B होता है तो इसको 1 अपाउन लिख सकते हैं इसको यह multiply करो 2 log 2 बेस थ्री मानस 1 log 2 बेस थ्री यह वाला पाट अब उपर चला जाएगा तो अब देख सकते हो क्या सेम चीज कहीं मिल ला है तो मुझे लगता है यह मिल ला है तो यह भी अंसर है तो अब देख सकते हो सेम कोसंस का सेम अंसर को एक ही अंसर को कई सारे तरीके से लिखा गया है तो इसका मतलब यह नहीं है कि सिर्फ जो मिल गया फर्स टाइम वही मिल गया है एक्जाम में जेडवान कास्तों मुल्कुल नहीं मिलेगा क्योंकि यहां पर 3-2 है और यहां पर 2-3 आ रहा है तो यह इंटर्चेंज हो कि कभी नहीं बन सकता इसलिए हम लोग तीन आप्सें आपका गलत हो जाएगा में तो एक तीन आप्सन करेक्ट होते हैं तो यह वी सवाल आपके फिनिस होते हैं आप नोट कर लो करें करें कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल